फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता लग चुका है कि आपके TIFR GS 2023 के फॉर्म निकल चुके हैं। तो यानी अगर आप किसी रेपुटेटेड इंस्टीट्यूट से PhD करना चाहते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छा मौका है। जैसे खुद मैंने इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया है तो आज मैं आपसे अपनी एक स्ट्रेटजी शेयर करूंगा या जितना मैंने इस एग्ज़ाम को समझा है वो बताऊंगा, जिससे आपको हेल्प मिल सके इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये कहूँगा, TIFR में जो मेन सब्जेक्ट है वो आपका ही सिलेक्टेड सब्जेक्ट है। सिलेक्टेड सब्जेक्ट मतलब अगर आपने CHEMISTRY लिया है तो CHEMISTRY का ही पेपर ज़्यादा आएगा और फिजिक्स लिया है तो फिजिक्स का ही आएगा, प्लस मैथ आपके पास आएगी। तो मैथ में ऐसा नहीं है कि पूरी मैथ आपको आएगी, मैथ में आपके सिर्फ बेसिक्स चीज़ें आएंगी। बेसिक्स में डिफ्रेंशिएशन या ग्राफ के क्वेश्चन आएंगे, तो ये चीज़ TIFR में रहती है। सेकंड, देखिए ये भी आप जान लीजिए कि TIFR के एग्ज़ाम में आपको टाइम बहुत मिलता है, क्वेश्चन बहुत कम होते हैं, या सिर्फ 40 क्वेश्चन करने होते हैं और बहुत ही अच्छा टाइम आपको मिलता है। तो इसमें आपको जो ध्यान में रखना है वो ये कि यहाँ पे आप क्वेश्चन भी पूरे आपको नहीं करने, यानी आप अगर 50 से 60% भी करते हैं तो वो इनफ है TIFR एग्ज़ाम में। थर्ड, देखिए TIFR एग्ज़ाम ज़्यादातर बेसिक्स चीज़ों को पकड़ता है, यानी आपके नोट्स से चीज़ें ज़्यादा आएंगी और अगर आपने किताबें या नोट्स अच्छे से पढ़े तो मुझे लगता है आप ज़्यादा बेहतर कर पाएंगे इस एग्ज़ाम में, रेदर देन आपने अगर चीज़ें याद की हुई हैं या रटी हुई हैं। फोर्थ पॉइंट, देखिए मैं आपको ये कहना चाहूँगा, TIFR एग्ज़ाम की ये खास बात है कि उसका जो सिलेबस है वो सेम ही रहता है लगभग जो नेट का आपका सिलेबस रहता है, तो इसलिए ऐसा नहीं है कि आपको एक डिफरेंट चीज़ पढ़नी कुछ करनी है हाँ TIFR एग्ज़ाम में। फिफ्थ पॉइंट, देखिए यहाँ पे एक और चीज़ है कि TIFR का जो पेपर होता है किसी सब्जेक्ट का वो दोनों के लिए होता है, यानी MSc कैंडिडेट के लिए भी होता है और PhD कैंडिडेट के लिए भी होता है, यानी जो BSc करके इस एग्ज़ाम को दे रहे हैं इंटीग्रेट PhD के लिए और जो MSc करके PhD के लिए इस एग्ज़ाम को दे रहे हैं, तो दोनों के लिए सेम पेपर होता है। तो इसीलिए कहीं ना कहीं MSc वाले कैंडिडेट जो होते हैं उनको फ़ायदा होता है और एग्ज़ाम उनको BSc कैंडिडेट के मुकाबले थोड़ा हल्का लगेगा या ईजी पड़ता है। तो देखिए प्रिपरेशन के लिए तो मैं आपको यही कहूँगा, सबसे पहले तो आप सिलेबस पूरा अच्छे से पढ़ लीजिए नेट का। और नेट का सिलेबस का मतलब है कि आपको मतलब जितना भी बेसिक्स है वो आना चाहिए और क्वेश्चन आप भले ही कम सॉल्व करें पर आप बेसिक्स पे ज़्यादा जाएं और स्टैंडर्ड बुक्स के जो एग्जाम्पल है वो देख के जाएं अगर आपको TIFR का एग्ज़ाम निकालना है तो। सेकंड, अगर मैं इंडिविजुअल CHEMISTRY की बात करूं तो CHEMISTRY में ज़्यादातर ट्रेंड ये देखा गया है TIFR एग्ज़ाम में कि TIFR एग्ज़ाम में फिजिकल ज़्यादा पूछी जाती है, फिर ऑर्गेनिक एंड देन इनऑर्गेनिक। तो ये एक बेसिक ट्रेंड रहता है। तो यानी अगर आपको TIFR की प्रिपरेशन करनी है तो आप इस बेसिक ट्रेंड को फॉलो कर सकते हैं और जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा टाइम प्रियोरिटी वाले ऑर्डर में दे सकते हैं। थर्ड पॉइंट, देखिए आपको थोड़ी बहुत मैथ आनी चाहिए और मैथ के लिए सबसे बढ़िया ये है कि आप क्लास इलेवन ट्वेल्थ की डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन और ग्राफ्स के क्वेश्चंस देख लें और या केमिकल काइनेटिक्स में जिस टाइप से ग्राफ्स बनते हैं उनके क्वेश्चन देख लें, साथ में क्वांटम के, तो मुझे लगता है आपके मैथमेटिक्स के भी सारे क्वेश्चन आराम से हो जाते हैं।
फोर्थ पॉइंट, देखिए एग्ज़ाम में जब भी आप TFR में बैठें तो ये चीज़ आप ध्यान रखें कि आपको बहुत टाइम मिलेगा और 40 क्वेश्चन ही आपको करने हैं, और उसमें से भी अगर आप 19 टू 20 ठीक कर लेते हैं और 23 या 24 ही अटैम्प्ट करते हैं और 19 या 18 आपके ठीक हो जाते हैं तो आपको आराम से इंटरव्यू के लिए कॉल आ जाती है। यानी आपको तसल्ली से चीज़ें करनी है और आराम से करनी है। और सबसे अच्छी बात TFR में ये होता है कि उसमें कैलकुलेटर मिलता है, तो यानी आपके जो मैथ के भी सवाल हैं या जो कैलकुलेशन के ऐसे सवाल हैं जिनमें आप कैलकुलेटर से वैल्यू एज्यूम करके लगाएंगे तो भी आपका ऑप्शन में ठीक आंसर आ जाता है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, TFR में अपना दिमाग आपको बिल्कुल खुला रख के जाना है, ओपन माइंडेड रहना है और ये नहीं सोचना कि आपको ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है। अगर आप अप्रोच करेंगे, धीरे धीरे अपने कॉन्सेप्ट लगाएंगे तो कहीं ना कहीं आपके 2-3 क्वेश्चन हो जाएंगे ऐसे जो आपको लगता था बिल्कुल भी नहीं हो सकते आपसे। नेक्स्ट है, मैं ये कहूँगा आप बुक्स पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा अगर आपके पास टाइम है। अब टाइम उनके पास ही होगा जिन्होंने नेट की प्रिपरेशन करी होगी, तो मैं उनको कहूँगा आप बुक्स को पढ़ें, स्टैंडर्ड बुक्स के क्वेश्चन देख लें, ये एग्जाम्पल देख लें हम बेसिकली, तो आपको थोड़ी हेल्प मिलेगी। पर हाँ, जिन बच्चों का अभी CSIR NET का पेपर ही चल रहा है या उनकी प्रिपरेशन उनकी अधूरी चल रही है या हम वो उसी की प्रिपरेशन कर रहे थे, तो मैं उनको कहूँगा आप अपने नोट्स ही पढ़ें, अच्छे से पढ़ें। वैसे क्योंकि खुद मैंने सिर्फ नोट्स से ही पढ़ के एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है, मैंने खुद बुक्स नहीं पढ़ी हैं, तो ऐसा भी नहीं है कि बुक्स से ही होगा, पर हाँ ये बुक्स पढ़ने से थोड़ा फ़ायदा होता है। तो ये उन बच्चों के लिए जिनका सिलेबस ऑलरेडी हो चुका है। अगर टाइम मैनेजमेंट की बात करूँ तो देखिए टाइम की ऐसा कुछ नहीं है TFR के एग्जाम के लिए आपको अलग प्रिपेयर करना पड़ेगा नेट से अलग। अगर आप CHEMISTRY पढ़ रहे हैं, नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं या कहीं ना कहीं आप रोज़ 6 टू 8 आवर्स CHEMISTRY पढ़ रहे हैं, तो मुझे लगता है आप TFR के एग्ज़ाम में भी आराम से क्वालिफाई हो जाएंगे और TFR का एग्ज़ाम इतना ही टाइम लेता है बेसिकली। तो आप आराम से चीज़ों को पढ़ें, समझें और रिवाइज़ करें और कोशिश करें कि आप बेसिक्स तक चीज़ें जाएँ तक जाएँ, मतलब आप सवाल सॉल्विंग की तरफ ज़्यादा बढ़ें एज़ कंपैरिजन टू आप। जब मैं बेसिक्स की बात करता हूँ तो बेसिक्स का मतलब है आपको किसी भी टॉपिक का क्लास 11th से 12th से लेके आपको BSc MSc तक जो छू रहा है उस टॉपिक का चीज़ें आनी चाहिए। यानी मतलब आपको एडवांस की भले ही ना आए, जैसे आए जैसे माने आप क्वांटम पढ़ रहे हैं तो क्वांटम कहाँ से स्टार्ट हुई वो आपको आना चाहिए। हाँ, स्टार्टिंग के पोर्शन तक 25% तक स्टार्टिंग के, मतलब ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल लास्ट में पहुंच जाएं। देखिए एडवांस TFR में इतना नहीं पूछा जाता है और अगर कुछ क्वेश्चन आते भी हैं तो उनसे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने आपको जैसे ही पहले ही बोल दिया कि आपको 40 क्वेश्चन में से भी सिर्फ 23 या 24 आप अटैम्प्ट करते हैं और आराम से अगर आपके 90 20 ठीक हो जाते हैं तो आपका आराम से PhD के लिए सिलेक्शन हो जाता है, इंटरव्यू कॉल आ जाती है। यानी ये कहूँगा आप ये चीज़ जो ध्यान रखिए कि आपको बस इतना ही पढ़ना है कि आपके बेसिक्स कवर हो जाएँ और उन बेसिक्स से आप क्वेश्चन लगा क्वेश्चन लगा के सॉल्व कर सकें। बाकी जो बच्चे बीएससी के बाद दे रहे हैं तो मैं उनको कहूँगा आप 17 टू 18 भी कर लेते हैं तो आपको ईजिली कॉल आ जाती है इंटीग्रेटेड PhD के लिए, तो आप भी इस प्रिपरेशन को आ, मतलब बनाए रखें। यानी आप जैम को भी पैरेलल ले सकते हैं और इस एग्ज़ाम को भी पैरेलल ले सकते हैं। मेरी जो स्ट्रेटेजी थी वो यही थी कि मैंने सिर्फ नोट्स पढ़े थे, उनको 3-4 बार रिवाइज़ किया था। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने नहीं किए थे, पर फिर भी अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना चाहते हैं तो मैं कहूँगा TFR की वेबसाइट में प्रीवियस ईयर पढ़े हुए हैं, आप उनको देख सकते हैं, उनका सॉल्यूशन देख सकते हैं और उनसे थोड़ा आइडिया ले सकते हैं कि कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। लास्ट यही बात है जो फाइनल में आपसे कहूँगा, इसमें नोट्स की ज़्यादा वैल्यू है और रिवीजन की ज़्यादा वैल्यू कि आपने कितनी बार रिवाइज़ किया और कितने अच्छे से आपने नोट्स पढ़े। अगर आपको नोट्स अपने अच्छे से आते हैं और कॉन्सेप्ट आप लगाना जान रहे हैं तो आप इजीली इस पेपर को क्वालिफाई कर लेंगे, क्योंकि इसमें कंपटीशन भी एज़ कंपेरिजन टू दूसरे एग्जाम के कम है, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट। कोई डाउट हो या कुछ मुझसे पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या मुझको मेल कर सकते हैं। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए और मुझसे जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.